नमस्कार, मैं Manoj Kumar Nigam the Dawn Express के लिए एक बार फिर आप सभी लोगों के समक्ष प्रस्तुत हुआ हूँ। कुछ नए विचारों के साथ, कुछ नई बातों के साथ, कुछ नए वार्तालाप के साथ और <clears throat> वो विषय हैं जिनसे पिछले साल भर से हमारा देश ही नहीं पूरी दुनिया संघर्ष में है, परेशान है और उससे मुक्ति पाने के लिए चारों तरफ अपने हाथ पांव मार रही है। विषय है इस महामारी का, इस महामारी के काल का, जो पिछले साल तकरीबन इसी दिसंबर के महीने से विश्व में जिसने अपना पांव पसारना शुरू किया था। हमारे देश में भी ये जनवरी के आखिर में दस्तक दे चुकी थी और उसकी वजह से अंततोगत्वा सरकार को एक अघोषित लॉकडाउन लगाना पड़ा और उसकी वजह से सारी की सारी दुनिया, सारी की सारी व्यवस्था, हमारा पूरा देश एक तरीके से स्थगित हो गया। जो जहां था वहीं रुक गया, जो काम थे वो अधूरे छूट गए, जो विषय थे वो अधूरे छूट गए। और जिन बातों का मैं महत्वपूर्ण रूप से जिक्र करूंगा वो ये है कि इस समय पे जो सबसे महत्वपूर्ण था वो था हमारा स्वास्थ्य। अगर जीवन है, जान है तो जहान है। इस बात को ध्यान में रखते हुए हम लोगों को आ, हम लोगों ने ये देखा कि किस तरीके से इस बीमारी ने पूरे समाज को, पूरे देश को अपने माया जाल में, अपनी पकड़ में, गिरफ्त में ले लिया। और जिन लोगों ने कभी ये सोचा नहीं था कि एक वायरस की बीमारी की वजह से जीवन समाप्त हो जाएगा, ऐसे अनगिनत लाखों लोग हैं जिनका जीवन इस बीमारी की वजह से या इस बीमारी के चंगुल में आने की वजह से समाप्त हो गया। उसमें युवा वर्ग भी है, मध्यम आयु का वर्ग भी है, वृद्धावस्था के लोग तो हैं ही हैं काफ़ी, क्योंकि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हमारी इम्यूनिटी पावर, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता समाप्त होती है, तो इन सारी चीज़ों की वजह से या इन बातों की वजह से जो विषय उत्पन्न हुए, जिनकी वजह से सारी परेशानियां हुई समाज के अंदर, व्यक्ति के अंदर, परिवार के अंदर, उनके विषय पर एक छोटी सी चर्चा आज मैं करना चाहूँगा आप सभी लोगों के सामने। उसमें सबसे पहली चीज़ तो थी हमारा स्वास्थ्य। स्वास्थ्य में जिस तरीके से असीमित अनियमितता हुई, असीमित कार्य भी हुए, जिनकी वजह से लाखों लोगों का जीवन बचा भी है और कुछ हज़ारों का, लाखों का जीवन चला गया इस दुनिया से। उसमें हम सभी लोगों ने बहुत कष्ट झेले हैं। कम से कम वो जो लॉकडाउन का समय था, तीन से चार महीने, पाँच महीने का, उस लॉकडाउन की वजह से हमारे कामगारों का जीवन यापन तो यूँ समझिए कि बिल्कुल ना के बराबर या भुखमरी के कागार पे पहुंच गया। जो मध्यम वर्गीय था उसको भी अपने जीवन में बहुत कष्ट झेलने पड़े और उन कष्टों की वजह से कहीं ना कहीं रोज़गार की कमी भी थी, कहीं ना कहीं आर्थिक मामले भी थे। जिन लोगों को जो छोटे रेड़ी पटरी वाले लोग थे या जो रेस्टोरेंट और छोटे छोटे ढाबे या छोटे छोटे होटल चलाया करते थे अपनी आजीविका के लिए, वो सब चीज़ें बिल्कुल पूरी तरीके से समाप्त हो गई। और इस समय में हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री यानी होटल फूड एंड बेवरेजेस की जो इंडस्ट्री थी, उसको सबसे बड़ा धक्का पहुंचा और उस धक्का पहुंचने की वजह से उनका आर्थिक नुकसान जिस हद तक हुआ है उस सीमा का आकलन करना भी बहुत मुश्किल है। और आज भी स्थिति कमोबेश यही है कि अभी भी 60 से 70 परसेंट, अस्सी परसेंट का जो बिजनेस है वो ठप पड़ा हुआ है या बंद पड़ा हुआ है। व्यक्ति समाज में इतना ज़्यादा सशंकित है कि मैं बाहर जाऊं कि न जाऊं, ज़रूरी काम के लिए जाऊं, और उसके बाद बाहर आदमी निकलता है घर से तो उसको रुकने के लिए जगह चाहिए, उसको अपने यातायात के प्रबंध चाहिए, चाहे वो ट्रेन हो, चाहे वो बस हो, चाहे वो आपका निजी वाहन हो।
तो इन सारी चीज़ों के साथ फिर खान पान भी जुड़ा हुआ है। आदमी की कम से कम दिन भर में या 24 घंटे में दो या तीन बार आदमी खाना खाता ही है। तो जब ये सारी परिस्थितियाँ सामने आईं और जब ये होटल हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोगों का धंधा बिल्कुल ठप हो गया, क्योंकि लोगों ने घर से बाहर निकलना बंद कर दिया। अब घर से जब बाहर निकलना बंद कर दिया है तो न तो आदमी घर से बाहर निकलेगा, न बाहर कहीं जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा समस्या पैदा हुई थी और उस समस्या की वजह से लाखों करोड़ों लोगों को आर्थिक नुकसान झेलना पड़ा। अब हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं उस विषय की जो दूसरा महत्वपूर्ण विषय था, वह था शिक्षा का क्षेत्र।
हेलो।
लाखों बच्चों का भविष्य अधर में चला गया और उसकी वजह से उनकी शिक्षा बाधित हो गई और वो शिक्षा बाधित होने की वजह से ये हुआ कि ये जो अभी नए लॉकडाउन के टाइम पे जो नई चीज़ डेवलप हुई, जिसको बोलते हैं ऑनलाइन पढ़ाई।
नहीं वापस अभी के लिए पूछ रहा बेटा कल से तुमने आज क्लासेस क्यों नहीं अटेंड करा? कल से मुझे क्लासेस में मज़ा आएगा सबसे पहले तो।
ऑनलाइन पढ़ाई यानी ऑफलाइन पढ़ाई बंद हो गई पूरी तरीके से, समाप्त हो गई।
कल से मुझे क्लासेस में मज़ा आएगा।
जो परीक्षाएँ बच्चों की मार्च में होनी थी, वो परीक्षाएँ मई, जून में जाके संपन्न हुई।
और तो ठीक है, कल से हम पूरा रिवाइज करेंगे तुम्हारा
जो जो रिज़ल्ट उनके मई, जून में आने थे, वो जुलाई, अगस्त में, सितंबर में आकर के रिज़ल्ट मिले।
और रिवाइज कराते जाऊँगी और तुम्हें साथ के साथ नोट्स बनाती अभी सबसे पहले मैं सबसे आसान से शुरू करूँगी जो तुम आराम से कर
तो इस तरीके से धीरे धीरे करके सारा का सारा सेशन, सारा का सारा कार्यक्रम उनका कम से कम तीन से चार महीने, पाँच महीने आगे चला गया।
कल से तुम्हारी क्लासेस अटेंड
आज की तारीख में न जाने कितने ऐसे बच्चे हैं जिनकी, जिनके सेशन, जिनका साल समाप्त हो गया है, लेकिन परीक्षाएँ नहीं हुई हैं।
ठीक है ना? और कोर्स वाल करेंगे
अब परीक्षा न होने की वजह से बच्चों के मन में जो एक संकट है कि हमारा क्या होगा, वो अधर में एक तरीके से लटका हुआ है और उसकी वजह से वो बहुत सशंकित हैं।
कोर्स वाल सवाल आते हैं रिफ्रेशर आंसर
और न सिर्फ़ बच्चे बल्कि उनके माता पिता उनके परिवार के लोग भी बहुत ज़्यादा सशंकित हैं कि हमारे बच्चे का आगे भविष्य क्या होगा, वो बेचारा आगे अगली क्लास में, अगली कक्षा में प्रोन्नति पाएगा या नहीं पाएगा।
अरे बंद की रिफ्रेशर नहीं बेटा, वो साल भर बेकार
ये सारे बहुत गंभीर विषय थे जिनका हल अभी भी पूरी तरीके से नहीं निकला है। हालाँकि हमारी सरकारों ने काफ़ी सारी गाइडलाइंस बनाई, उन गाइडलाइंस को अप्लाई करने के लिए बोला गया और ये कहा गया कि आप उन गाइडलाइंस को फॉलो करके और आप आगे चलिए और ऑफलाइन क्लासेस के लिए स्कूलों में जाना शुरू करिए।
नोट्स है ना? बेटा वो उसमें क्वेश्चन और आंसर्स नहीं है ना? कौन सा अरिहंत है तुम्हारे पास, छोटी है कि बड़ी है? ऊपर क्या लिखा, ऊपर क्या लिखा है?
जैसा कि अभी कुछ दिन पहले का एक निर्णय है जिसमें नवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के जो बच्चे हैं, उनका स्कूल, उनके लिए स्कूल खोल दिए गए हैं, स्कूल चालू कर दिए गए हैं।
फ़ोटो फ़ोटो खींच के फ़ोटो फ़ोटो खींच के भेज।
लेकिन आज भी लाखों करोड़ों माँ बाप पेरेंट्स ऐसे हैं जो इस घबराहट के साथ हैं कि अगर हम अपने बच्चे को स्कूल भेजते हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि हमारा बच्चा संक्रमित हो जाए। और संक्रमित होना आज की तारीख में सबसे खतरनाक स्थिति है, क्योंकि उस खतरनाक स्थिति का अंत क्या होगा ये किसी को नहीं मालूम है, किसके साथ क्या अंत होगा किसी को नहीं मालूम है। वैसे लाखों लोग ठीक होकर के अस्पतालों से, घरों में क्वारंटाइन होकर के, हर तरीके का एहतियात बरतने के बाद में वो ठीक हो गए और वापस आ गए, ठीक होकर के वो लोग वापस आ गए। लेकिन उसके बावजूद भी आज की तारीख में जो शंकाएं हैं उनका समाधान बड़ा कठिन है। वैसे तो हम जब सड़कों पे, बाज़ारों में अपने ज़रूरी कामों को पूरा करने के लिए निकलते हैं तो उस समय हम जब बाज़ार की स्थिति देखते हैं तो उन बाज़ार की स्थिति को देख करके तो ऐसा लगता है जैसे कोई महामारी है ही नहीं। जैसा आज से एक साल पहले स्थिति थी देश की, दुनिया की, वैसी ही आज भी है। कम से कम हमारे देश में तो यही स्थिति है। अब इस समय हमको जो सबसे बड़ा एहतियात बरतना है वो ये कि इस महामारी का जब तक सरकार की तरफ से वैक्सीनेशन का, टीकाकरण का हल ना आ जाए, तब तक जो एक मुहावरा बन गया है कि दो गज दूरी मास्क है ज़रूरी, इसका नियमित रूप से हमको पालन करना चाहिए। और इसको इसको नज़रअंदाज करके हम अपने आप को, अप, अपने परिवार को, अपने परिजनों को परेशानी में और मुसीबत में डालते हैं। इनसे भी हमको बचना चाहिए, इनका भी हमें ध्यान रखना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण जो विषय है वो ये कि हमारे देश के दो रीढ़ की हड्डियां हैं। ग्रामीण क्षेत्र में अगर जाते हैं तो किसान हमारे देश की रीढ़ की हड्डी है, और शहरी क्षेत्र में अगर हम आते हैं तो मध्यम वर्गीय हमारे देश की रीढ़ की हड्डी है। और आज की परिस्थिति में अगर देखा जाए तो देश की ये दोनों रीढ़ की हड्डियां पूरी तरीके से कुचली और दबाई हुई हैं, क्योंकि इन ग्रामीण क्षेत्र की व्यवस्था क्या है या ग्रामीण क्षेत्र के किसान की क्या स्थिति हो रही है, ये हम पिछले एक महीने से देख रहे हैं। दिल्ली के चारों तरफ जिस तरीके से किसानों का प्रदर्शन चल रहा है अपने किसान कानून बिल को लेकर के, और वो आर्थिक स्थिति उनकी भी खराब हो रही है या अच्छी नहीं है, उसी को, उसी के लिए वो संघर्ष में है। उसी तरीके से शहरी क्षेत्र में भी जितना मध्यम वर्गीय है वो दिन रात केवल अपने चूल्हे को जलाने के लिए, अपने परिवार का पेट पालने के लिए और अपने बच्चों की पढ़ाई सुचारू रूप से चले, इसके लिए हैरान परेशान घूम रहा है। और उसके पास में कोई चारा दिख भी नहीं रहा है जिससे कि वो, या बीच का रास्ता नहीं दिख रहा है जिससे वो अपनी आमदनी को बढ़ा सके, अपने खर्चों को कम कर सके, क्योंकि महंगाई ने भी हमारे को चारों तरफ से हमारा गला घोट रखा है। चाहे वो मामला पेट्रोल डीजल का हो, चाहे वो मामला एक गृहिणी के लिए, महिला के लिए, माताओं बहनों के लिए कुकिंग गैस का हो, जो हम गैस घर पे गैस का सिलेंडर इस्तेमाल करते हैं, तो जिस तरीके से इन सब चीज़ों की महंगाई बढ़ रही है तो उसकी वजह से जो खुदरा वस्तुएं हैं उनका मूल्य भी अपेक्षित रूप से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर दूसरी जो महत्वपूर्ण विषय है कि हमारे देश में जो जमाखोरी की व्यवस्था है, जिसमें जो बड़े-बड़े धंधा सेठ हैं, वो लोग जो पूंजीपति लोग हैं, वो बाजार से चीज़ें या वस्तुएं खरीद खरीद करके अपने यहाँ भंडारण कर लेते हैं और बाद में उन्हीं चीज़ों को या उन्हीं वस्तुओं को बाज़ार में दुगने और तिगुने दामों पर बेच करके अप्रत्याशित धन कमाते हैं, मुनाफा कमाते हैं। लेकिन पिसता कौन है? पिसता है केवल और केवल मध्यम वर्गीय। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी एक संक्षेप में एक विषय को प्रस्तुत किया था, वो ये था कि किसान तो आज की तारीख में जो संघर्षमय है वो कह रहा है कि हम तो गांव में हैं, जमीन से जुड़े हुए हैं, खेत में पैदा करके अपने परिवार का पेट पाल लेंगे। लेकिन जो मध्यम वर्गीय है, शहरों में रह रहा है, उसके पास ना तो जमीन है ना वो किसान है। उसको हर हालत में बाजार से पैसा खर्च करके खरीदना पड़ेगा और उस, उस उन वस्तुओं का उपभोग करके अपने जीवन का यापन करना पड़ेगा। तो सबसे ज़्यादा अगर पिसने वाली स्थिति में अगर कोई आज की तारीख में देश में, दुनिया में या हमारे देश में खासकर अगर कोई है तो वो है मध्यम वर्गीय। क्योंकि गांव में तो किसान अपना चूल्हा जला करके भी रोटी बना लेता है, लेकिन शहर में हम अपने दो कमरे के घर में चूल्हा नहीं जला सकते हैं, चूल्हा जला करके हम खाना नहीं बना सकते हैं। तो उसके लिए गैस चाहिए। गैस की कीमतों में अप्रत्याशित रूप से बढ़ोतरी हो रही है, उसका भार कहीं ना कहीं मध्यम वर्गीय के जेब पे, गृहिणी के जेब में पड़ता है।
और उनके खर्चे जब बढ़ जाते हैं तो उनकी कमाई जो सीमित कमाई थी वो भी घट के पचास प्रतिशत से ज़्यादा कम हो चुकी है। तो इन सब चीज़ों को अगर मद्देनज़र रखें या इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग थोड़ा सा गहन चिंतन करें या हमारी सरकार भी इस विषय में गहन चिंतन करे तो बहुत अच्छा होगा और देश के जो दोनों रीढ़ की हड्डियां हैं उनका, उनकी परेशानियों का हल निकलेगा, उनकी उनकी तकलीफ़ों तकलीफ़ों को दूर कर सकेंगे। तो इन सारी चीज़ों को पूरा करने का दायित्व तो हमारे देश की सरकार का या सरकारों का है, चाहे वो राज्य की सरकारें हों और चाहे वो देश की सरकार हो हमारी जो भारत सरकार है। तो सारे सारी सरकारों से, सारे नेताओं से, सारे बड़े लोगों से जो हमारे देश की सरकारों को चला रहे हैं, उनसे करबद्ध निवेदन है कि कम से कम इस महामारी के समय में जब पूरा देश परेशान है अपने जीवन यापन को लेकर के, तो कम से कम उनके ऊपर कोई अतिरिक्त बोझ ना लादा जाए, जिससे उनकी जो रीढ़ की हड्डी है वो पूरी तरीके से या कमर टूट जाए पूरी तरीके से। और सारे बच्चों से भी एक और उनके माता पिताओं से भी एक निवेदन है कि आप लोग भी कम से कम थोड़ा सा ध्यान रखें और जो सरकारों की गाइडलाइंस हैं उनको ध्यान में रखते हुए और बच्चों को जो ऑनलाइन पढ़ाई की वजह से जो परेशानियां या तकलीफ़ें होती हैं, परेशानियां तकलीफ़ें मतलब कि जो ऑनलाइन पढ़ाई करने के बच्चे आम तौर पे आदी नहीं हैं, तो उसमें बच्चों का के अंदर डिप्रेशन, अवसाद की स्थिति पैदा हो रही है, सर दर्द की स्थिति पैदा हो रही है और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उसके लिए भी कुछ ना कुछ आयुर्वेदिक है या स्पिरिचुअल है या किसी भी तरीके का कोई सेकेंड लाइन थेरेपी जो कि बच्चा कर सके माँ बाप के संरक्षण में, ताकि उनको मेडिटेशन करने से या और किसी ना किसी प्रकार की व्यवस्था को अपनाने से कम से कम उनकी पढ़ाई पूरी हो और उनके उनकी आवश्यकताएं पूरी हों और माँ बाप की संतुष्टि प्राप्त हो और बच्चों की भी संतुष्टि हो। तो बस इस निवेदन के साथ मैं वापस एक बार अपनी देश की सरकार और देश के जो ये बड़े नुमाइंदे हैं उन सबसे मेरी करबद्ध प्रार्थना है कि कम से कम देश के जो ये दोनों रीढ़ की हड्डियां हैं इनका विशेष ध्यान रखा जाए, चाहे वो हमारे देश की किसान वर्ग हो और चाहे वो हमारे देश का मध्यम वर्ग हो, दोनों लोगों का विशेष ध्यान रखा जाए। क्योंकि इस देश को अगर हम कह सकते हैं कि ये देश हमारा है तो ये देश इन्हीं हमारी जो जनता है उसके जुड़ने से ही ये देश हमारा देश बनता है। तो इसको देश बनाने के लिए और नई ऊंचाइयों पे ले जाने के लिए देश की सरकारों से यही निवेदन है कि आप लोग अपना पूरा सहयोग दें, आशीर्वाद दें अपने बच्चों पे और उनको किसी भी प्रकार का कष्ट ना हो पाए, किसी भी प्रकार का की तकलीफ ना हो पाए और वो अपने दैनिक कार्यों को पूरा करते हुए इस महामारी के समय को किसी तरीके से समाप्त करें या समाप्त होने तक संयम रखें। इन सारी बातों को <clears throat> ध्यान में रखते हुए समाज के भी सारे लोगों से निवेदन है कि वो लोग भी इन सारी बातों पे गौर करें और देश की सरकारों से भी निवेदन है कि वो समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारी को समझे और उसको पूरा करे ताकि इस देश में खुशहाली आए, निरोगी बने और सब लोग खुश रहें, संतुष्ट रहें। बस इसी प्रार्थना के साथ एक बार फिर आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।